हेलो एवरीवन, मैं प्रिंस आप लोगों का वेलकम करता हूँ। थैंक्स फॉर योर सपोर्ट. आज मेरे चैनल पे आठ हज़ार सब्सक्राइबर हो चुके हैं एंड ये सब आप लोगों के कारण। आज जो है मैं क्वेश्चन सॉल्व करने जा रहा हूँ। ये क्वेश्चन बहुत बेसिक है, ठीक है। जिन लोगों ने ये क्वेश्चन देख रखा होगा उनसे तो वो पक्का हो जाएगा, जिन लोगों ने नहीं देख रखा होगा एंड इट इज़ डिफ़िकल्ट कि आप उस अप्रोच को सोच पाएँ। ऑल्दो आप तेज़ हो तो आप सोच सकते हैं, बट क्वेश्चन देखते हैं कि क्वेश्चन क्या है एंड uh, फिर इसे सॉल्व सॉल्व करते हैं। ये रहा क्वेश्चन, ठीक है। क्वेश्चन काफ़ी सिंपल सा है। पहले तो आप वीडियो को पॉज कीजिए एंड खुद से अटेम्प्ट कीजिए, ठीक है, बिकॉज मैं कुछ अप्रोच समझाऊंगा, फिर आपको उसमें अपने अप्रोच में थोड़ी मोड़ी गलतियां नजर आएंगी, ठीक है। एंड अपने एक बात में सही कर दिया then it's very good. And question again मैं फिर कह रहा हूँ बहुत सिंपल है, आप प्लीज़ वीडियो को पॉज करो एंड क्वेश्चन को एक बार समझो कि क्वेश्चन क्या है, क्या रहा है। नाउ आई होप आपने क्वेश्चन को समझा होगा, ठीक है। क्वेश्चन में बेसिकली क्या है कि आपको नंबर में बहुत सारे नंबर दिए गए हैं एरे में, ठीक है, और हर एक नंबर दो बार अकर कर रहा है, बस एक नंबर को छोड़ के, और जो नंबर सिंगल टाइम से हमें उसे फाइंड करना है, ठीक है। तो ये एक मैंने बनाया है। अब ये क्या है देखो, लेट सपोज कि हमारा जो पहला अप्रोच दिमाग में आता है, दिमाग में पहला अप्रोच क्या आता है कि, कि एरे बना लेते हैं, ठीक है, साइज नहीं समझ में आएगा। मान लो हमने पहला नंबर इनकाउंटर किया, वो मिला टू, तो सेकंड नंबर वाले इंडेक्स पे जाके वन से इंक्रीमेंट कर देंगे, ठीक है। उसी तरह हमें दूसरा नंबर मिला थ्री, तो थ्री वाले इंडेक्स पे जाके हम लोग वन से इंक्रीमेंट कर देंगे, फिर मिला टू तो वन से इंक्रीमेंट कर देंगे। जब पूरा एरे ट्रैवर्स हो जाएगा तो क्या करेंगे हम लोग, फाइंड कर लेंगे कि अल्टीमेटली जो जिस किसी में भी वन लिखा हुआ होगा वो आंसर होगा। बेसिकली वो उसका वो जो इंडेक्स नंबर होगा वो आंसर होगा, बिकॉज वो डिजिट एक इकलौता होगा जो एक ही बार कर किया, ठीक है। बट मेरा सवाल आपसे ये है कि आप एरे का साइज क्या रखोगे, बिकॉज अगर मैं क्वेश्चन में बात करूँ तो क्वेश्चन में ये कहीं भी मेंशन नहीं है, कंस्ट्रेंट वंस्ट्रेंट कहीं मेंशन नहीं है कि जो एरे का जो एलिमेंट है, जो इंटीजर्स है, उसकी रेंज कहाँ से कहाँ तक होगी। तो आप ये तो पता नहीं कर सकते कि एरे का जो साइज है वो कितना होगा, ठीक है। पहला प्रॉब्लम यहाँ पे ये है। और दूसरा प्रॉब्लम जो इस क्वेश्चन को ज़्यादा ब्यूटीफुल बनाता है वो है ये वाला लाइन, ठीक है। ये क्या है कि एल्गोरिथम को, जो आपका जो एल्गोरिथम है, आप जो कोड करोगे वो ओ ऑफ वन में चलना चाहिए। इसका मतलब क्या है कि आप लूप जब पूरा आई बराबर जीरो से आई बराबर एन माइनस वन तक जब आप पूरा लूप चलाओगे, यहाँ से स्टार्ट किए यहाँ पे ख़त्म किए, और आपका आंसर आ जाना चाहिए उतने देर में। इट मीन्स कि आपको दोबारा लूप नहीं चलाना है, ठीक है। ओ ऑफ एन स्क्वायर उसके अंदर लूप ऑफ लूप नहीं करना, पहला चीज़। और दूसरा सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि आपको एक भी एक्स्ट्रा मेमोरी नहीं रखनी है। एक्स्ट्रा मेमोरी मतलब कि आप एक भी एक्स्ट्रा मेमोरी इसमें इनिशलाइज नहीं कर सकते हैं, ठीक है। मतलब कि एक्स्ट्रा मेमोरी ज़्यादातर यहाँ कहने का मतलब अब इंट आई बराबर जीरो ए एन ये सब तो रख सकते हैं। मतलब कि ऐसा नहीं करना है कि आप पूरा का पूरा वेक्टर नया बना लो, पूरा का पूरा एरे नया बना लो, इस तरह काम नहीं करना है। तो चलो अप्रोच पे आते हैं। ये अप्रोच में फ्लॉ समझ में आ गया, जो सबसे बड़ा फ्लॉ है कि आप एरे का साइज डिफाइन नहीं कर सकते। या बहुत लोग कहेंगे कि भैया काम करते हैं मैक्सिमम साइज का लेकर रखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो आपने क्या किया कि एरे बनाया, इट मीन्स कि स्पेस लिया, बट क्वेश्चन में क्या कहा था कि कोई भी एक्स्ट्रा स्पेस नहीं कैरी करना है आपको, और फिर आपको एल्गोरिथम सॉल्व करना है कि आप उसे कैसे सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो इसके लिए जो सबसे बेस्ट अप्रोच है वो है जॉर ऑपरेटर। जॉर ऑपरेटर क्या करता है, अगर मैं बात करूँ ए ऑफ जॉर, मतलब ए और सॉरी ए और जीरो को अगर जॉर लिया जाए तो आंसर ए आता है, और किसी भी दो नंबर का सेम नंबर का जॉर लिया जाए तो आंसर जीरो आता है, ठीक है। अब इससे एक चीज़ समझो, जैसे कि ये एरे दिया हुआ है, ठीक है। अब एरे में two three one four two seven seven three four, हर नंबर कोई ना कहीं एक नंबर को छोड़ के हर नंबर बाद बाकी आपस में आ, क्या बोलते हैं दो बार अकर कर रहा है, ठीक है। तो टू और टू का पेयर बना लो, तो टू और टू को जब जॉर करेंगे तो जीरो आएगा, थ्री और थ्री का जॉर जीरो आएगा, फोर और फोर का जॉर जीरो आएगा, सेवन और सेवन का जॉर जीरो आएगा, और लास्ट में जीरो और वन का जॉर वन आएगा। तो जो आंसर आएगा वो हमारा आंसर होगा। अब जो सबसे ज़्यादा स्टूडेंट को दिक्कत आती है वो ये आता है कि भैया आप ये बताओ, हम लोग जब लूप चलाएंगे तो पहले हम लोग को फाइंड करना पड़ेगा टू और टू, फिर जॉर निकालो, सेवन और सेवन, फिर जॉर निकालो। नहीं, ये नहीं करना है। हम लोग सिंपल लूप चलाएंगे टू से लेके थ्री तक, पहले पहले टू है फिर थ्री है, तो टू और थ्री का जॉर कुछ ना कुछ तो आएगा, हमें नहीं पता क्या आएगा। थ्री और वन का जॉर कुछ ना कुछ तो आएगा, अगेन हमें नहीं पता। वन और फोर का नहीं पता, फोर और टू का नहीं पता, सेवन और मतलब ऐसा करते करते नहीं आया। बट ओवरऑल अगर आप इसको थर्ड एंगल से देखो तो आपको ये पता है कि अल्टीमेटली सब कुछ घूम फिर के जीरो हो जाना है और लास्ट में जीरो और वन बच जाना है, और जीरो और वन का जॉर वन आना है। मतलब जो भी नॉन रिपीटिंग नंबर होगा उसको जॉर लेना है जीरो के साथ, और घूम फिर के सब जीरो हो जाएगा। क्यों? बिकॉज ये हम लोग को पता है कि किसी भी दो नंबर का जॉर अगर लेंगे सेम नंबर का जॉर तो वो जीरो आता है। अब जब लूप चलाएंगे तो वो जॉर क्या आ रहा है क्या नहीं आ रहा है हमें मतलब नहीं, हमें तो लूप खत्म होगा और आंसर मिल जाएगा। अब देखो कैसे, सिंपल एक काम करते हैं, इंट एन साइज लेते हैं, नम्स डॉट साइज, ठीक है। अब क्या लगाते हैं, लूप लगाते हैं, इंट आई बराबर zero, I less than N I plus plus, ठीक है। अब क्या करते हैं, इंट ए बराबर ज़ीरो, ठीक है, ए बराबर ए जॉर नम्स ऑफ आई। हम लोग कुछ नहीं कर रहे हैं पहले, अब देखो पहले जीरो क्यों लिए, बिकॉज जीरो और किसी नंबर का जॉर लोगे तो अल्टीमेटली वो नंबर ही आना है, तो इसलिए फ़र्क नहीं पड़ता, इसलिए हम लोग जीरो से इनिशियलाइज किए और लास्ट में घूम फिर के सारा आंसर आ जाना है तुम्हारा यहाँ ए में, और जो आंसर ए आएगा, जो लास्ट में ए बचेगा वो हमारा आंसर होगा। अब देखो इस चीज़ को ऐसे भी लिख सकते थे, मतलब थोड़ा फैंसी दिखने के लिए, ऐसे उतना कुछ ज़्यादा फैंसी दिखता नहीं है बट फिर भी ठीक है। अब करते हैं रन, अरे यार ज़्यादा हो गया, अब करते हैं रन नहीं करते, डायरेक्ट सबमिट करते हैं, ठीक है। उसे मैं कमेंट नहीं किया था इसलिए वो गलत आ रहा था, ठीक है। तो ये था सबसे परफेक्ट सॉल्यूशन इस चीज़ का, इस क्वेश्चन का। बहुत बार इंटरव्यू में डायरेक्ट आपसे पूछ लिया जाता है और ये सक्सेसफुल सबमिट हो गया कि बहुत सारे नंबर रिपीटिंग दिए हुए हैं और आपको बताना है कि जो रिपीटिंग नंबर है, ये भी इस पर वेरिएशन बन सकता है कि जो नंबर रिपीटिंग दिए हुए हैं, ठीक है, वो इवन नंबर, जो इवन नंबर टाइम्स रिपीट हो रहे हैं और जो नंबर नॉन रिपीटिंग है वो ऑड नंबर टाइम्स है, तो वो नंबर बताओ आप। तो आप इसे, इसको आप इस जॉर ऑपरेटर, जॉर ऑपरेटर वाले मेथड को लगा के आप सॉल्व कर सकते हो। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो, एंड अगर आपको वीडियो अच्छा लगा और आप मेरे चैनल पे नए हैं एंड Competitive Programming के क्वेश्चन सॉल्व करना चाहते हैं, कोडसेफ में एंट्री लेना चाहते हैं या कोड लिखना चाहते हैं खुद से, अगर आपको दिक्कत हो रहा है तो प्लीज़ आप मेरे पुराने वीडियोस को ज़रूर देखिए। And again if you love it then please share my channel ताकि मेरी कम्युनिटी और बड़ी हो सके। And thanks for your support. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस में।